जेहिन दोस्तों मैं आपका दोस्त लकीफ हो जी तो आज का वीडियो में लेके आया हूं खासकर जातिवाद के उपर जी हां दोस्तों जातिवाद के उपर काफी कुछ प्रोपगेंडे चल रहे हैं और मेरे को खासकर यह ज्यादा कोल आ रहे हैं कि सर आपकी कास्ट क्या है आ आप हिंदू हो मुस्लिम हो शिक हो इसाय हो या बोधिष्ट हो या राजपूत हो जाट हो ब्रामुन हो पंडित हो यादव हो स्टू क्या हो तो मैं आपको बता देना चाहता हूं मेरे भाई इंडियन आर्मी में जो भी सोल्जर है आप मलब फोजी बंदे को किसी को देखे ल हो अभी तक अब या फोज में नहीं लगयो अपना मैं बता देना चाहता हूं और फोज के बारे में बता देना चाहता हूं कि फोज के अंदर कोई कास्ट कोई धरम कोई डिलेजिन नहीं होता है हम सब एक थाली के अंदर खाते एक साथ रहते एक साथ खाते पीते उड़ते बेढ़ते हैं सोते हैं सब कुछ यह तो यह अपने एक मानसिक्ता जो आपके एक मानसिक्ता नहीं है यह एक नगेटिव मानसिक्ता इसको आप चेंज करो मेरे भाई का आपका धरम कौन सा है आप कौन सी कास्च हो तो मेरे भाई फोज के अंदर आपको मैं बता देना चाहता एक रूम है इस रूम के अंदर आपको या हिंदू, मुसलिम, सिक, इसाई, चारो बगवान की मूर्तियां एक साथ मिलेगी और एक साथ हम पूरा माथा टेकते हैं उनको परनाम करते हैं तो ये एक मान सिकता सिविल के अंदर है ठीक है सिविल के अंदर मानता हूं आप लोग तुड़ी राजनीती में जएदा इंटरेस्ट लेते हो वगेरा वगेरा में लेते हो तो एक राजनीती चीज ऐसी है जिसमें हमारे को धरम से संबंदित बांट दिया जाता है हमारे को अलग अलग कर दिया जाता है भाई से भाई को राजपूत को जाट से हिंदू को मुसल से यह एक राजनिती एक चलती आई है और चलती रहेगी यह चीज यह चीज आप छोड़ देना आप अभी राजनेता यह पोल्टिक्स बनने वाल नहीं हो आप एक इंडियन आर्मी के सोलजर बनने जा रहे हो वहां यह चीज नहीं चलती है हिंदू मुस्लिम सीक इसाई जाट राजपूत ब्रामन वगरा वगरा कोई कास्ट वगरा इलेजन नहीं चलता फोज के अंदर हम सब एक साथ मैं 18 साल निकालका है 18 साल फोज के अंदर नोगरी करके हो कोई हमारा ये मलब भाई बंदी यह गराई पना गराई पना किसको बोलते है जैसे मैं राजस्तान कहाऊं कस्विर के दोस्ट है सिमल इमाचल के हैं अपने गुजरात के हैं अपना नोर्थ इस्ट में आसाम के माल्यो नागा लेंड के सिक्किम के ओल इंडिया से मेरे फ्रेंड है तो ये चीज़ हम रहें उनके साथ तो ये आप लोग एक गलत मान सिकता के सिकार हो तो मेरे भाई के अंदर इदे आपको जाना है किकत के अंदर फोज आपको जोइन करनी है तो ये हिंदू, मुस्लिम, शीक, इसाई, कास्ट, सबकास्ट ये छोड़ देओ ये पोईंट आपका क्लियर हो गया तो मेरे को आज के बाद ये फोन ही करना किसरा आपकी कास्ट क्या है आपका धर हमें थाली भी खाते हैं एक थाली में उड़ते हैं, मिरे इतने दोस्त हैं हिंदु हैं, मुस्लिम, स्षीक, इसाई हैं, जाट हैं, राज पूत हैं, ब्रामन हैं, S-C, स्ट, OBC, सब फ्रेंड हमारे दोस्त हैं, राज भी कोल आते हैं मेरे पसुन के, तो ये एक मानसिक्ता आ भी आप लोग जो बढ़ती होने वाले हो उसके बाद में एक बता देना चाहता हूं कि कुछ बंदे ऐसे दलाल बैठा रखें क्या बैठा रखें दलाल बैठा रखें कासकर दिल्ली रेलवे स्टेशन के उपर जो यह बोलते हैं कि नहीं लक्की में नहीं जाना दूसरी डिफ sn findings कि यहां कुछ लेंगे दलाल मिलेंगे कई कई जगे आपको बोलते हैं को तो घैजम को मिल जाए समझ मिल है कुछ ने कुछ बोल माल है यहां कुछ ने कुछ पंगा है बन रखेंडा मवर्य था श्व tease reaction चलनी राखें दल्लों से दलालों से आपको कोई दलाल मिल जाए तो उन दलालों से आपको सावधान ही रहना है वड़िए अपने पाइदे के लिए अपना उनको कमिस्टन मिलता है पांक January हर बंदे गे उपर 500 रुपे मिलते हैं अपने दलाल चोड़ रखें दिल्ली रेलवेइस टेशन के ऊपर मेरे कुछ बंदे आये थे मलब यूपी से बंदे आये थे उन्होंने यहां तक बोल दिया था कि सरह हम पीटने वाले थे उनको पीटना पाटना नहीं जो दलाल है उनको फोटो कीज के पाटने वाले बंदे उनको कोई गुम्रा होने के जुर्त निया मैं सबसे पहले बता दो बंदा घर से निकलने तक और मेरे यहां लाड़नू रेलवेइस टेशन पहुंचने तक मेरे को कोल कर सकते हो आप लोग और मैं प्रेशा नहीं होता उसमें का सर क्या बोलेंगे सर न उसकी जवाबदारी मेरी होती है मेरे अकेडमिक अंदर बंदा आगया तो समझा आगया आपको बात तो इन चीजों से इन दल्लों से और एक धरम और कास्ट से आपको बचना है यदि आप इन चीजों से बच गे तो बहुत उपर उठोगे बहुत उपर उठों के मेरे वाई तो दलालों से धर्म से कास्ट से रिलिजन से कास्ट सबकास्ट यह माइनर चीज़े हैं जो राजनिती में अपनाई जाती है ना कि फोज के अंदर अपनाई जाती है अभी बार-बार बोलो किसरा आप हमारे को ड्रेस दिखाते हो तो बैटा मांगी भी ड्रेस की नहीं बात कर रहा अपना फोजमन लगके ड्रेस पहणो तब आपको एसास होगा कि एकदम चेस्ट शीना फूल जाता आपका अंदर एक जोस आ जाता है तो यह ड्रेस ऐसे नहीं टांगता हूं मैं पीछे का अपने व्यूज के लिए या अपने यूट क्यूब चैनल चलाने के लिए मेरी पेंसन आ रही बता देता हूं उन दल्लों को मेरी सिस्ट शीजे तो इन गल्लों से दरने की जूर्ट नहीं है तो इन नंस साव़धान मेरे भाई खासकर जो पर नो जवान अभी फोजमन लगने वाले त्यार कर रहें आप आपको कुछ मीटी मीटी बाते या बड़े जोस में बोल देते हैं उनके चक्कर में पढ़ जाते हो वो अपना फाइदा देख रहे हैं अपना फाइदा उसके चक्कर में आपकी जिन्द के खराब गर देते हैं और मैं तो बोलता हूं लगा के दिखाओ और मेरे को ऐसे से बं उन सर्ते में कुछ ज्यादा डिटेल में नहीं बता सकते चीजी क्यों मैं इमानदारी होने के नाते नहीं तो ऐसे जी बाते बोलुआ ने तो आप लोग अचंबित रहे जाओगे सर यह क्या बोल रहे हैं आप सी उर्तन सर क्या बोल आप लोग तो मेरा खेंडे के मतलब है कि आप लोग जयदा इस्तिमाल मत को और चीजों के पर आपका इस्तिमाल किया जाता और बार फैंगा दिया जाता जैसे उनका काम निगदा ऑउट तो ऐसे नहीं आप इरी फोज की थियारी करें तो फोज की इसाभचे आप लोग त्यारी करो और अगले से पूछो हजार स्व को यह हवा हवाई बातों में इन लड़ाई जगड़ों के चक्कर में नहीं फसना ठीक है सब अपने काम में लगे हुए है सब अपना मतलब से मतलब रखे वे अरे समय आ गया एक ऐसा फोजी आया था मैं आज से दो साल पहले और काफी कुछ आपको हकीकत बता गया बंदों को फोन करने की जूरत निया कहीं के गुमराहें होने जूरत निया इसके औप को आपकी पूरी भटति है और मेरे हजार आते थे पचास सो को लेंगे जिने बंदों नों वीडियो नहीं देखा था ऐसी बातें एसा मेडिकल और मेडिकल कोन कर देगा आपका जिसने आज तक फोजी जो इनिहीं किया वह आपका मेडिकल कैसे कर देगा ये बताव मेरे को उर्फ शिवरतन सिंग आपके साथ है आपको को गबराने की एटेंशन लेने की जूरती नहीं वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना ज्यादा ज्यादा शेर कर देने आपका दिल चाहे तो आपका दोस्त लखी फोजी आपके लिए और भी अच्छे वीडियो लाता रह कर दोस्त लगे पयादा ज्यादा